गाइस फोटोज पे तो आप फिल्टर सभी यूज करते होंगे, लेकिन windows 10 और 11 में आप फिल्टर कैसे यूज कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, screen filter आप कैसे यूज करेंगे, यानी कि कलर कॉम्बिनेशन आपको एक अलग मिल जाएगा आपके विंडोज एक्सपीरियंस में, वो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले windows 11 में बताता हूँ, then windows 10 में मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे windows 11 में screen filter यूज करने के लिए आपको जाना होगा स्टार्ट बटन पे, then setting में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपके पास ओपन होगा एक्सेसिबिलिटी। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी का, ठीक है। इसमें आप जाएंगे, then यहाँ पे थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको कलर फिल्टर्स का एक ऑप्शन मिलेगा, जिस पे आप जाएंगे, क्लिक करेंगे। Then यहाँ पे आप देख सकते हैं color filter आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कलर फिल्टर्स यहाँ पे नीचे लिखा आ रहा होगा windows 11 में। Then यहाँ पे आपके जस्ट सामने यहाँ पे ऑन और ऑफ का बटन आपके पास आएगा। ऑफ रहेगा तो कोई फिल्टर अप्लाई नहीं होगा, यानी कि बाय डिफॉल्ट आपके पास ऑफ ही होगा अगर आप यूज नहीं कर रहे हैं तो। जस्ट आपको इसको ऑन करना है। ऑन करते ही यहाँ पे नीचे कुछ फिल्टर्स आपके पास आ जाएंगे, red green combination, red weak combination, blue yellow combination, grey style combination, grey inverted, then inverted, ठीक है। ये आपके पास कॉम्बिनेशन है सारे जिनको आप एज अ फिल्टर अपने स्क्रीन पर यूज कर सकते हैं। आप थोड़ा सा चेंजेस भी यहाँ पे देख रहे होंगे, आपको अलग-अलग स्क्रीन पे अलग-अलग चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो जो आपकी आंखों के लिए बेटर हो, आंखों के लिए सूदिंग हो, वो आप color filter यहाँ पे यूज कर सकते हैं। हाँ, उनके लिए थोड़ा सा डिमेरिट हो सकता है, जो डिजाइनिंग का वर्क करते हैं उनके लिए color filter बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि वो कलर डिफरेंस नहीं पता लगा पाएंगे, वो एक्चुअल कलर कौन सा यूज़ कर रहे हैं वो नहीं पता लगा पाएंगे। तो जो डिजाइनिंग का वर्क करते हैं वो color filter यूज़ ना करें, अदरवाइज बाकी यूज़र जो अपनी आ, जो नॉर्मल वर्क करते हैं वो color filter यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जस्ट आपको एक बार ऑन करना होगा, then यहाँ पे color filter आपका चालू हो जाएगा, जस्ट आपको सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसको ऑफ कर देंगे, बाय डिफॉल्ट जो आपका पहले था वैसी हो जाएगी सेटिंग। windows 10 में यूज़ करने के लिए आप यहाँ पे स्टार्ट बटन पे जाएंगे, then setting में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा ईज ऑफ एक्सेस। आपको आप देख सकते हैं यहाँ पे ईज ऑफ एक्सेस का ऑप्शन मिलेगा। ईज ऑफ एक्सेस में जाने के बाद लेफ्ट हैंड साइड में कलर फिल्टर्स आपको डायरेक्ट मिल जाएगा। यहाँ पर भी आपके पास सेम ऑप्शन रहेंगे टर्न ऑन color filter करने का, ठीक है। जैसे आप ऑन करेंगे तो आप यहाँ पे आ, नीचे से यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं, इन फिल्टर्स को अप्लाई कर सकते हैं। जस्ट आपको सेलेक्ट करना होगा और आपका जो फिल्टर है वो अप्लाई हो जाएगा। इस तरीके से आप फिल्टर का यूज कर पाते हैं। इस तरीके से आप चाहें तो अपने screen filter का यूज कर सकते हैं, क्योंकि विंडोज ने आपके फीचर दिए हैं जिससे कि आपकी आंखों पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े और जितना आप फैमिलियर हो सकें विंडोज के साथ फैमिलियर होकर फैमिलियर होकर टास्क कंप्लीट करें। I hope कि आपके लिए इन्फॉर्मेशन अच्छी होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।